जब भी हम कोई चाट खाते हैं तो हमें बाद में बहुत रिग्रेट होता है कि हमने फ्राइड चाट खा ली, लेकिन आज मैं बनाने वाली हूँ chanachaat, जो हेल्दी तो है ही और इसमें कैलोरीज भी बहुत कम है। Hello friends, welcome back to my channel BeVegwithGeet. चाट बनाने के लिए चलते हैं मेरी किचन में। ये है चने, जिसे मैंने रात भर भिगो दिया था, तो ये देखिए इस तरीके से फूल गए हैं। और ये चने भिगोकर ही बनाए जाते हैं और इसे तीन से चार पानी में अच्छे से हमें पहले वॉश कर लेना है। फिर हम एक लेंगे कुकर और उसमें ये चने डाल देंगे। मैंने दो कप चने लिए हैं तो इसमें चार कप पानी डाल दिया है। पानी इसमें डबल डाल देंगे और उसमें डालेंगे एक चम्मच नमक और ढक्कन लगा के इसको पाँच से छः विसल आने तक हम पकाएंगे। हमने इसमें कोई सोडा नहीं डाली, सिर्फ नमक ही डाला है। जब छः विसल लग जाएंगी तब हम इस गैस को बंद कर देंगे और इस कुकर को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए चने हमारे अच्छे से बॉईल हो गए हैं। अगर आपको लगता है कि चने अच्छे बॉईल नहीं हुए हैं तो एक से दो सीटी आप और लगवा सकते हैं। ये देखिए चने एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। इसकी चाट हम ऐसे ही नहीं बनाएंगे, पहले हम लगाएंगे तड़का। एक लेंगे कढ़ाई, उसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी। फ्लेम को रखेंगे बिल्कुल स्लो और एक चम्मच डाल देंगे लाल मिर्च, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच चना मसाला। मसाले हल्के से भूनकर जो हमने छोले बॉईल किए थे वो हम इसमें डाल देंगे। पानी भी इसी में डाल देंगे। आधा चम्मच डाल देंगे नमक। नमक हमने बॉईल करने में भी डाला था इसलिए ध्यान से डालेंगे। फ्लेम को कर देंगे हाई और इसे हम अच्छे से उबलने देंगे। आधा चम्मच डाल देंगे चाट मसाला। इसे हम तब तक बॉईल करेंगे जब तक इसका पानी सूख नहीं जाता। ये देखिए पानी इसका सूख गया है। पाँच से छः मिनट मैंने इसको बॉईल किया है हाई फ्लेम पर। अगर हम बिना तड़का लगाए चने की चाट बनाते हैं तो वो बहुत फीकी फीकी लगती है। इससे इसके मसाले चने के अंदर तक चले जाते हैं। हम एक मैशर लेंगे और इसे हल्का हल्का मैश कर देंगे, बहुत ज़्यादा मैश नहीं करेंगे। ये देखिए चाट बनाने के लिए चने हमारे बिल्कुल रेडी हैं। चलिए हम इसकी चाट बनाते हैं। अब आप इसे गरम में भी बना सकते हैं और ठंडा करके भी बना सकते हैं। एक बोल में हम चने लेंगे जो हमने रेडी किए थे अभी तड़का लगा के। अब आपका जितना भी सैलेड के प्रति प्यार है वो सारा यहाँ आप दिखा सकते हैं। इसमें डालेंगे कटा हुआ पनीर, कटा हुआ खीरा, कटा हुआ प्याज, कटी हुई हरी मिर्च, कटा हुआ टमाटर और इसे अच्छे से कर देंगे हम मिक्स मिक्स मिक्स। आप इसमें कैबेज भी डाल सकते हैं, चुकंदर भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो हम इसमें डाल सकते हैं। मैंने इसमें डाला है आधा चम्मच चाट मसाला, थोड़ा सा सफ़ेद नमक और आधा चम्मच काला नमक और एक चम्मच डाला है मैंने भुना हुआ और पिसा हुआ जीरा। मसालों को अच्छे से हम इसमें मिक्स कर देंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे एक नींबू का रस। अगर आपको खट्टा ज़्यादा पसंद है तो आप दो नींबू भी यूज़ कर सकते हैं।
अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें हम थोड़ा सा खट्टा मीठा टेस्ट लाने के लिए डालेंगे अनार के दाने और इसकी फ्रेशनेस बढ़ाने के लिए हम डालेंगे इसमें कटा हुआ धनिया पत्ता। ये देखिए, chanachaat हमारी बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे सर्व करेंगे। इसे मैं आपको आज तीन तरह से सर्व करके बताऊंगी, क्योंकि जब खाना देखने में अच्छा लगता है तो खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। सबसे पहला तरीका तो ये है कि हम इसे एक सिंपल सी प्लेट लें और उसमें इसको सर्व कर दें इस तरीके से। देखिए कितनी टेस्टी लग रही है और हेल्दी तो ये होती ही है। और ऊपर से हम डाल देंगे थोड़े से अनार के दाने और धनिया के पत्ते इसे गार्निश करने के लिए। chanachaat सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। और आज मैं इसको सर्व करूँगी खीरे की बोट में, यानी कि CUCUMBER बोट में। खीरे को पहले हम बीच में से इस तरीके से काटेंगे एक नाइफ़ की हेल्प से, फिर एक स्पून की हेल्प से हम इसको बीच में से होलो कर देंगे इस तरीके से। देखिए ये बहुत इजीली हो जाता है और इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। इसे आप बच्चों को लंच में पैक करके भी दे सकते हैं और सैलेड की तरह भी सर्व कर सकते हैं। देखिए मैंने दोनों को ही होलो कर लिया है। अब मैं इसमें ये chanachaat सर्व करूँगी तो ये देखने में और भी प्यारी लगेगी। ये देखिए कितनी प्यारी लग रही है देखने में ये। अब मैं आपको टमाटर में चाट सर्व करना बताती हूँ। एक टमाटर लेंगे, उसको ऊपर से इस तरीके से हम काट लेंगे। फिर उसी नाइफ़ की हेल्प से हम बीच में से इसका ये जो पार्ट होता है बीज वगैरह ये सब हम निकाल लेंगे एक चम्मच से। और टमाटर को हम देखिए खाली कर देंगे इस तरीके से। और इसे अगर आपको रखने में दिक्कत हो रही है तो नीचे से भी हल्का सा इसका एक पार्ट काट देंगे तो ये इजीली स्टैंड हो जाएगा। ऐसे हम इसमें भी chanachaat सर्व कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, घंटे का बटन दबाना ना भूलें। बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।